वहीं Mewat में वीएचपी की यात्रा से पहले गुरुग्राम में धमकी भरे पोस्टर्स लगाए गए। 28 अगस्त तक झुग्गियों को खाली करने की धमकी दी गई है। पोस्टर में लिखा गया है कि जगह खाली नहीं करने पर आग लगा देंगे। पुलिस ने पोस्टर को हटा दिया, इलाके में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है।
इस वक्त हम गुरुग्राम के सेक्टर उनहत्तर की झुग्गियों में मौजूद हैं। लगभग 300 से 400 परिवार इन झुग्गियों में रहते हैं। ज्यादातर जो परिवार हैं वो मुस्लिम समाज से हैं। आज लगभग सुबह छह बजे के आसपास यहाँ पर धमकी भरे पोस्टर्स लगाए गए। हालांकि इन पोस्टर्स को अब फाड़ दिया गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो लोग हैं वो अब डर के माहौल में यहाँ पर जी रहे हैं। मैं आपको तस्वीर भी दिखाऊं, मेरे कैमरा पर्सन अगर जगदीश आपको पोस्टर्स जो जिस जगह पर पोस्टर लगाए गए थे उसकी वो जगह दिखाएं तो आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर जो है पोस्टर्स फाड़ दिए गए। जब जानकारी मिली कि यहाँ पर विवादास्पद धमकी भरे पोस्टर्स लगाए गए हैं तो गुरुग्राम पुलिस के अधिकारी यहाँ पहुंचे, उन्होंने पोस्टर्स फाड़ दिए। आपको बता दें कि इन पोस्टर्स में यह लिखा गया था कि जो भी लोग झुग्गी में रहते हैं उनको सूचित किया जाता है कि 28 अगस्त यानी कल तक वो अपने घर खाली करके यहाँ से चले जाएं, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। अगर नहीं गए तो अपने मौत के वो जिम्मेदार खुद होंगे। इस तरह के धमकी भरे जो पोस्टर्स हैं वो यहाँ पर लगाए गए थे। अब जो है पुलिस को यहाँ पर तैनात कर दिया गया है। जब पोस्टर्स लगने की खबर यहाँ मिली तो गुरुग्राम पुलिस की टीम यहाँ पर पहुंची और लोगों को आश्वस्त किया कि उनको डरने की किसी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है। ना सिर्फ एक बल्कि कई पोस्टर्स जो हैं वो यहाँ पर लगाए गए थे। आप तस्वीरों में देखिए कि अब किस तरह से पोस्टर्स को हटाया जा रहा है। यहाँ पर जो पोस्टर्स फाड़े गए हैं उनके टुकड़े भी यहाँ पर गिरे हुए हैं। हालांकि उस पोस्टर में वीएचपी और बजरंग दल का नाम लिखा हुआ था, लेकिन अभी तक बजरंग दल और वीएचपी की तरफ से किस तरह का कोई आधिकारिक स्टेटमेंट इस पूरे इस पूरे घटनाक्रम को लेकर नहीं आया है। लोग अब काफी डरे हुए हैं। आपको बता दें कि कल जो है एक बड़ा दिन भी है। कल एक braj mandal yatra जो पूरी नहीं हुई थी वो भी निकाली जा रही है। और गुरुग्राम में जब नूह में हिंसा हुई थी तो उसका असर गुरुग्राम में भी देखने को मिला था। अब गुरुग्राम की सेक्टर उनहत्तर की झुग्गियों में इस तरह के विवादास्पद पोस्टर्स आने के बाद कहीं ना कहीं पुलिस के लिए काफी चिंताएं जरूर बढ़ गई हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।